Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के लिए इंग्लिश का मोस्ट इंपॉर्टेंट एडवांस स्ट्रक्चर लेकर आया हूं, जिस पर हम लोग अपने डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस को रोज बोलते हैं। ये हमारा Part-80 चल रहा है। अगर आपने अभी तक मेरे पिछले वीडियोज पार्ट 1 से पार्ट 79 तक के वीडियोज को नहीं देखा है तो आप वन बाय वन करके सारे वीडियोज को देख लेंगे ताकि आपकी इंग्लिश इंप्रूव हो जाएगी और आप धीरे धीरे इंग्लिश बोलना सीख जाएंगे। तो आज हम लोग इस वीडियो में डिटेल से डिस्कस करेंगे तीन तरह के स्ट्रक्चर पर। फर्स्ट वन है सिंपल प्रेजेंट टेंस पर आधारित सेंटेंसेस, सेकेंड वन है सिंपल पास्ट टेंस पर आधारित सेंटेंसेस और थर्ड वन है सिंपल फ्यूचर टेंस पर आधारित सेंटेंसेस। तो आप देख पा रहे हैं कि कॉजेटिव वर्ब है यहाँ पे। तो कॉजेटिव वर्ब किसको कहा जाता है? जब कोई काम करने वाला, जब कोई सब्जेक्ट जब काम करता है तो वो किसी और की हेल्प से, वो जब काम करता है किसी और के हेल्प से करता है तो उसको हम लोग कॉजेटिव वर्ब कहा कहते हैं। तो कॉजेटिव वर्ब मीन्स जिसको हिंदी में कहा जाता है प्रेरणार्थक शब्द, यानी काम करने वाला काम करेगा लेकिन दूसरा हेल्प करेगा तो ही करेगा। ओके, तो ये आप समझ पा रहे हैं कि दोनों का पार्टिसिपेशन होता है उसमें, दोनों का पार्टिसिपेट होता है, यानी दोनों भाग लेते हैं उसमें। ओके, काम करने वाला भी और काम करवाने वाला भी। देखिए पहले पॉइंट वाइज समझते हैं। पहले देखिए फर्स्ट वन, वो उसे हर पल हंसाता है। तो यहाँ पे वो उसे हर पल हंसाता है, तो यहाँ पे हंसने वाला कौन है? हंसने वाला उसे है। ओके, उससे हंस हंसाता है, हंस और हंसाने वाला कौन है? वो है। तो यहाँ पे वह सब्जेक्ट हो जाएगा और काम करने वाला उसे है, उसे जो है वो हंसे, उसे हंसेगा, यानी वह उसे हर पल हंसाता है। हंसने का काम उसे कर रहा है, ये कर रहा है, ये वन कर रहा है हंसने का काम, लेकिन हंसाने का काम कौन कर रहा है? वह कर रहा है। और हंसाता है यानी ये प्रेजेंट टेंस पर आधारित है। सेकंड वन देखिए, तुम मुझे हर पल रुलाती हो, तुम तुम मुझे रुलाती हो, तो रोने वाला कौन है? मुझे है। ओके, मुझे रोने वाला है, और ये रुला, रुलाने वाला कौन है? तो रुलाने वाला कौन है? तुम है। तो यहाँ पे एक्शन जो हो रहा है, जो एक्शन रोने का काम हो रहा है, ये मुझे खुद नहीं कर रहा बल्कि किसी और के हेल्प से हो रहा है, किसी और के सहारे से हो रहा है, किसी के और के कारण को हो रहा है। पॉजिटिव जिसको समझ में आ रहा है, प्रेरणार्थक से, किसी के और प्रेरणा से हो रहा है। नेक्स्ट वन देखिए, मैं उसे रोज नहीं दौड़ाता हूं। तो यह मैं उसे यहाँ पे दौड़ने वाला कौन है? उसे है, ये दौड़ने वाला है, लेकिन दौड़ाने और उसमें हेल्प कौन कर रहा? मैं मैं उसे रोज नहीं दौड़ाता हूं। दौड़ाने का काम कौन नहीं कर रहा है? तो मैं ही कर रहा है, लेकिन काम कौन करेगा दौड़ने का? दौड़ने का काम उसे करेगा। तो यहाँ पे समझ में आ रहा है कि जब कोई एक्शन काम करने वाला जब कोई एक्शन करेगा लेकिन किसी और की हेल्प से करेगा, किसी और की प्रेरणा से करेगा, तो उसको हम लोग पॉजिटिव वर्ब कहेंगे, वैसे सेंटेंसेस को, ऐसे वर्ब को। ओके, तो ये जो है फर्स्ट वन देखिए, हंसाता है, रुला, रुलाती है, दौड़ाता है, तो तीनों को तीनों को जब नोटिस करेंगे तो आपको पता चलेगा तीनों जो है सिंपल प्रेजेंट टेंस पर आधारित है। तो हम लोग वन बाय वन करके समझते हैं इसको इंग्लिश में कैसे बनाएंगे। इसके लिए अगर प्रेजेंट टेंस पर आधारित सेंटेंसेस को बोलेंगे तो इसके लिए एक स्ट्रक्चर है, सब्जेक्ट प्लस मेक या makes plus object plus noun या noun plus V one plus other word. Okay, तो आप देखिए यहाँ पे सब्जेक्ट जो है ही है, वह हंसाने का काम कौन रहा, कौन कर रहा, वो है ही। और मेक्स, मेक और मेक्स में एक लगाना है। तो आप जानते हैं कि फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन प्लुरल नंबर के साथ जो है मेक का यूज किया जाता है, यानी we one का यूज किया जाता है। और, और, और मेक्स का थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर के साथ, याद रखेंगे थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर के साथ मेक्स का यूज किया जाता है। उसके बाद ऑब्जेक्ट लगा देंगे या नाउन रहेगा तो नाउन लगाएंगे, उसके बाद V one plus other word. तो इस, इस स्ट्रक्चर पर इसको बनाएंगे। देखिए अगर आप कहना चाहते हैं वो उसे हर पल हंसाता है, तो आप इंग्लिश में कहेंगे he makes me laugh every, he makes me, makes him laugh every moment. अगर आप कहना चाहते हैं तुम मुझे हर समय रुलाती हो, तो आप इंग्लिश में कहेंगे you make me cry every time. तो यहाँ पे यू जो है यहाँ सेकंड पर्सन है और सेकंड पर्सन के साथ we one का यूज होता है। आप जानते हैं we one का, we one बोले तो वर्ब के अंत में एस या ई एस लगाया जाता है, सॉरी नहीं लगाया जाता है। You make me, make me weep every time. अगर आप कहना चाहते हैं मैं उसे रोज नहीं दौड़ाता हूं, तो आप बनाएंगे I do not make him run daily. तो यहाँ पे नहीं का यूज हो रहा है। और आप जानते हैं कि प्रेजेंट टेंस में या सिंपल प्रेजेंट टेंस में अगर आप कहना चाहते हैं मैं पढ़ता हूँ, I read होता है। अगर मैं नहीं पढ़ता हूँ तो कहेंगे तो I do not read कहा जाता है, आप उसको इंग्लिश में कहेंगे। तो इसी तरह इसमें do not का यूज करेंगे जब निगेटिव की बात आएगी तो। ओके, तो I do not make him run daily, इसको इजी वे में आप समझ में आ रहा है कैसे बनाएंगे। नेक्स्ट वन को देखिए, फोर, फाइव और सिक्स, इन तीनों सेंटेंसेस को देखेंगे तो आपको पता चलेगा ये सिंपल पास्ट टेंस पर आधारित सेंटेंसेस है, जिसके वर्ब के अंत में देखिए सुलाया, रुलाया, भगाया, ये ये समझ में आ रहा है कि या या ये, ये जो है इसका जो है पहचान है। इसमें जिस तरह से प्रेजेंट टेंस में पहचान है, ता ता है, तू, ते है, ती है, ता हूँ, इस तरह का सेंटेंसेस रहता है तो वो प्रेजेंट टेंस कहलाता है, आप समझ रहे हैं। ठीक उसी तरह फ्यूचर टेंस की पहचान है, यदि किसी हिंदी सेंटेंस के भर में, में गा गे गी लगा रहेगा तो वो उसको जो है फ्यूचर टेंस का, फ्यूचर इंडिफिनिट टेंस कहा जाता है। तो आप समझ रहे हैं, पहचान समझ चुके हैं। पिछले वीडियोस को भी देखेंगे, पार्ट वन से पार्ट सेवेंटी टू तक के वीडियोस को देखेंगे तो आपको वहां से भी पहचान मिल जाएगी कि कैसे सेंटेंस को पहचानेंगे, कि कौन सा सेंटेंस, हिंदी सेंटेंस जो है किस सेंटेंस पर आधारित है, तो आप उसे उसको वन बाय वन करके देखेंगे तो और ज़्यादा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा आपका। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं मैंने बच्चे को रात में सुलाया, तो पास्ट टेंस पर आधारित है। तो पास्ट टेंस पर सेंटेंस को जब आधारित रहेगा और इसको अगर आप बनाएंगे तो इस स्ट्रक्चर बनाएंगे जिसमें सब्जेक्ट प्लस मेड हो जाएगा, तो इसमें we to का यूज होता है। आप जानते हैं कि सिंपल प्रेजेंट टेंस में, सिंपल पर, पास्ट टेंस में, सॉरी सिंपल पास्ट टेंस में सब्जेक्ट प्लस we to का यूज किया जाता है प्लस ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पे we to का यूज किया जा रहा है, देख पा रहे हैं आप। ओके, ठीक उसी तरह जिस तरह प्रेजेंट टेंस में आप यूज करते थे सब्जेक्ट प्लस we one या V five plus object use करते थे सिंपल प्रेजेंट टेंस में, जिसको सिंपल प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस भी कहा जाता है, प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस कहा जाता है। तो यहाँ पे मैक्स जो है, मैक्स लगा रहे थे, तो मैक्स क्या है, वी फाइव है, आप समझ पा रहे हैं। तो आप इसको लिखेंगे I made the child sleep at night. तो यहाँ पे देखिए I made लगा दिए, सब्जेक्ट लगा दिए, फिर मेड लगाए, उसके बाद ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट द चाइल्ड कह सकते हैं या नाउन इसको भी कहा जा सकता है, क्योंकि चाइल्ड जो है नाउन है, नाउन आप समझ पा रहे हैं। तो उसके बाद स्लीप वी वन है, स्लीप में वी वन का यूज़ करेंगे, रन में वी वन का यूज़ करेंगे, यानी ऑब्जेक्ट या नाउन के बाद अब वी वन का ही यूज़ किया जा रहा है, देख पा रहे हैं आप। ओके, तो उसके बाद एट नाइट अदर वर्ड को लगा देंगे एट नाइट। अगर आप कहना चाहते हैं तुम्हारी यादों ने मुझे रुलाया, तो आप इसको इंग्लिश में कहेंगे your memories made me cry. Okay, अगर आप कहना चाहते हैं लोगों ने तुम्हें वहां से नहीं भगाया, तो आप इंग्लिश में कहेंगे the people did not make you run away from there. Easy way में बन पा रहा है। अब सेवन एट को देखिए, सेवन एट जो है सिंपल फ्यूचर टेंस पर आधारित सेंटेंसेस है, जिसमें सब्जेक्ट प्लस सेल या विल का यूज किया जाता है, प्लस मेक प्लस ऑब्जेक्ट या नाउन कह सकते हैं, प्लस अदर वर्ड। देखिए अगर आप कहना चाहते हैं Raaz Sir आप लोगों को हंसा देंगे, ओके, तो आप इंग्लिश में कहेंगे Raaz Sir will, will का यूज करेंगे, Raj sir will make you laugh. Okay, आप क्योंकि जानते हैं कि सेल और विल का यूज जो है, सेल और सेल का यूज किया जाता है आई और वी के साथ, यानी फर्स्ट पर्सन के साथ सेल का यूज किया जाता है, और जितने रेस्ट सब्जेक्ट बच जाते हैं उसके साथ आप विल का यूज करेंगे। लेकिन मॉडर्न इंग्लिश में विल का यूज सबके साथ किया जा रहा है, आई का, आई के साथ विल का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन हम लोग ग्रामर, ग्रामेटिकल हम लोग स्ट्रॉन्ग होना चाह रहे हैं तो हम लोग इसमें आई के साथ जो है सेल का यूज़ करेंगे। मैं उसे अच्छी तरह से समझा दूंगा, तो I shall make him understand well, okay, very well भी लिख सकते हैं। तो आप समझ चुके हैं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, दोस्तों को शेयर कीजिएगा, अच्छा लगा तो कमेंट जरूर कीजिएगा। और इसमें कम से कम आप जो है फोर्टी से फिफ्टी सेंटेंसेस आप इसमें क्या कीजिएगा, आप प्रैक्टिस कीजिएगा। इस, इस तरह का सेंटेंसेस को अगर प्रैक्टिस करेंगे तो जितने भी इस तरह के सेंटेंसेस बोलना चाहते हैं अपने डेली लाइफ में, तो आपको किसी भी तरह की आ, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी बोलने में। आई होप आप समझ चुके हैं। Okay, keep watching my videos, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.